आज हम उसी को आगे कंटिउन्यू करेंगे आज हम पढ़ेंगे दक्षिन भारतिय बॉद्ध स्मारक यानि साउथ इंडिया में जो बहुत दर्म से समंदित जो भी प्लेसेस जो हैं जो हमें मिले हैं जहांसे बगवान बुद्ध से समंदित को आर्किटेक्चर या उनके स्ट एक है स्टूप एक है चैत्थी और एक विहार यह तीनों चीज यह क्या है इन में क्या डिफ्रेंसेज हैं क्योंकि यह जो शब्द हैं यह आज के पार्ट में बहुत बार आएंगे तो पहले हम बात कर लेते हैं चैत्थी की और विहार की चैत्थी और विहार यह दोनों गुफाएं होती है जो बड़े बड़े पहाडों को या चट्टानों को काट कर बनाई गई गुफाएं हैं यह तो चैत्थी भी एक गुफा है और विहार भी एक गुफा है बट इन दोनों में डिफ्रेंस यह है कि चैत्थी है एक गुफा म जहां पर जो बोध दिसन्यासी थे बोध दर्म से जुड़े हुए जो धार्मिक लोग थे वो पूजा करते थे वो एक उनका मंदिर था तो चेति को गुफा मंदिर भी बोलते हैं तो वो गुफा जहां पूजा प्रात्ना का इस्तान होता था, पूजा प्रात्ना करते थे, बोध दर्म से जुड़े लोग, उसे कहते हैं चेती, और विहार वो जगे थी, जहां वो लोग बोध दर्म से जुड़े, बोध दर्म के जिने हम सादू भी कह सकते हैं, बोध दर्म इस्तूप जो है वो, पहले शुरू में तो वो सिर्फ मिट्टे का बनाया जाता था, एक अर्दगोला का रर्ची, इस टाइप से, एक मिट्टे का बनाया जाता था, जिसमें जब उसको अशोग ने बन वाए था, समराच अशोग ने, तो जो बगवान बुद्ध की अस्तिया करवाया तो वो उसमें मिट्टी के होते थे दीरे-दीरे फिर उन पर वो इटों से बनाए जाने लगे पहले मिट्टी से फिर इटे फिर कुछ टाइम बाद उन पर पत्थर भी लगा करके उनको पका किया जाने लगा और ये भी एक बोद्धोधार्मिक इस्तल है और समय के सा इस टूब का ये भी बथर पर बनाएगा है इस टाइब से उनको डेकोरेट करने लगे तो इस टूब भी एक बोद्धार्मिक पूजा का इस्तान है और चेति भी बट चेति होते हैं गुफा इस्तूब गुफा नहीं होता है इस्तूब जो होता है वो छोटा भी हो सकता है वो किसी गुफा के अंदर भी इस्तूप हो सकता है जहां पर बहुत धर्म के लोग उस मतलब पूजा प्रात्ना करने के लिए जाते हैं तो आई हम शुरू करते हैं इस पार्ट को अंद्र प्रदेश के वेंगे शेत्र में अनेक इस्तूप इस्तल हैं जग्यपेट, अम्रावती, बट्टी प्रोलूरो, नागर जुनकुंडा और गोली यह सारी जगें हैं जहां पर इस्तूप मिले हैं यह साउथ इंडिया में दक्षिन बारत में है अम्रावती में एक महाचेत्ती है महाचेत्ती मतलब एक काफी बड़ी गुफा मिली है गुफा मंदीर जहां पर बहुत दर्म के लोग पूजा करते थे जिसमें अनेक प्रतिमा यानि स्टेचू बने हुए थे जो अब चेन्नाई संग्राल है यानि चेन्नाई में जो म्यूजिम है वहाँ पर रखा हुआ है अमरावती स्थल के संग्राल है नाई दिल्ली के राष्टर संग्राल है और लंदन के ब्रिट्रिस म्यूजिम में सुरक्षित रखी हुई है लंदन के ब्रिट्रिस म्यूजिम में इसलिए जो ब्रिटिश अंग्राले में कुछ इंग्लेंड कुछ अमेरिका में अलग-अलग जो जगे पर हैं वो रखी हुई है साची के इस्तूप की तरह अमरावती के इस्तूप में भी प्रदक्षिनापत है प्रदक्षिनापत हमने पढ़ा था लास्ट तेम उसको फिर देख लेते हैं एक बार यह इस्तूप जो बना हुआ है जहां पर दर्शन करने के बाद लोग पूजा करने के बाद जो इसका पूरा चकड़ लगाते हैं यह इससे प्रदक्षिनापत केते हैं और यह जो हिस्सा है यह दिख रहा है आपको यह जो स्टॉन की बड़े-बड़े टुकुडे काट करके एक दिवार टाइप बनाय हुआ है और यह जाली जिससे बनाय हुआ है कि यह स्टॉन के ही खमबे यह खड़े हुए और इसके ब जो प्लेन स्टोन होते थे उस स्टोन को एंग्रिव करके और उन पर जो सारी बगवान बुद्ध के पूर्व जन्म से समन्दी दिया उनके उस जन्म की उनकी स्टेचू जो थी वो सारी इनके उपर डेकोरेशन के लिए बनाई गई थी तो यह हैं प्रदक्षिन आपद जहां स्टूब के उपर बनती है और सब से उपर चध्र जो जैसे मंदिर में हम देखते हैं कि कहीं जंडा लगाया होता है कहीं चछात्र लगाया हूता है उस टाइप से हैसमें भी लगा हुआ है इस टूप में भी प्रदक्षिन अ पत है जो वेदिका से डखा हुआ है जैसे वेदिका को अब भी हमने देखा था इमेजेस कहेंगे जिसको या इन्ग्रेव करके जो बनाई थी वो बनानी एक इस्टोरी यह पूरी स्टोरी उनके उपर वेदिगा की चट्टानों के उपर बनाई गई यह पत्थरों पर गुंबदी इस्टूप का डाचा या संडचना उभारदार इस्टूप प्रतिमाओं के चोकों से ढखा हुआ है उसकी खास विशेष्टा है अमरावती इस्टूप इस प्राप नहीं हुए हैं बुद्ध के जीवन की गटनाय और जातक कफाओं के प्रसंग चित्रित हैं ये सबी जगें मिलें बुद्ध के जन्म से समंधित जो भी स्टूरीज है उसकी हालंकी अमरावती के स्टूप में यह हम देख पा रहे हैं यह है यह है अमरावती का स तुप अंद्रप्रदेश में जावरावतिस्ताने वहां से इसका वश्येश मिला है और यह इस तुप की बाहरी दिवार पर उतकिर्नित अमरावति में जो अमरावति के स्थूप है उनके बार स्टॉन पर इस टाइप की स्टोरीज जो है वो ड्रो करके फिर उसको उसके बाद उसमें 300 सालों तक रेगुलर काम चलता रहा और 300 साल में बनकर वो पूरा हुआ लेकिन इसका सर्वतम विकास इसा की पहली और दूसरी शतापती में हुआ कि उसका जो सबसे अच्छा हुआ उसमें काम हुआ था वो इसा की दूसरी यानि इसा के बर्त के बाद साची की तरह इस इस्तूप में भी पहले चरण में बुद्ध की प्रतीमा है डोल के चोंको और कई अन्य इस्तानों पर रुके रही गई संयोजन के बीतरी अंतराल में आकरतियों को नाना रूपों मुद्राओं आसनों जैसे सामने से पीछे से आगे से और एक तरब से दि अंबीर हावबाव देखने को मिलते हैं आकरतियां पतली हैं और उसमें गती शरीर में तीन बंगी में त्रिबंग रूप में दिखाई गई हैं साची की प्रतिमाओं की तुलना में इन प्रतिमाओं का संयोजन अधिक जटिल है यानिकि जो साची में बना हुआ था जो काम उन्होंने रिलीव जिसे कहते हैं इंग्रेव करके जो स्टोरी बनाई थी उसमें उन्होंने काफी सारे केरेक्टर यूज किये कि जो में मुकी केरेक्टर है जो कोई राजा का अगर उनको बनाना है तो उसके साथ में उन्होंने काफी सारे लोग जूलूश चलते हुए इस चलता को दूर कर देती है उबादार प्रतिमाओं उद्ब्रद्यों यानि कि रिलीफ्स जो में देख रहे हैं वो में तीन आयामी अंतराल को तैयार करने का विचार उबरे हुए आयतन कोनिय शरीर और जटिल अतिव्यापती की रूप में कार्यानवित किया गया है किन्तु र दिखे इस पर जादा दिया गया है आख्यान का चितरन बहुतायत से किया गया है इन आख्यानों में बुद्ध के जीवन की गटनाओं जातक कताओं के प्रसंगों को प्रस्तूत किया गया है तो mostly जो बगवान बुद्ध से जुड़े हुए जो भी stories हैं हर जगे वही फिर भी उनमें ऐसे अनेक जातक दर्श पाये जाते हैं जिनको पूरी तरह पहचाना नहीं जा सका है काफी stories एसी हैं जिनको अभी तक पहचाना नहीं जा सका है कि ये कौनसी story है जन्म की गटना के पस्तुति करण में यह हमने पहले भी पढ़ा था इससे पहले वाले पार्ट में कि एक relief जो हमने देखा था उसमें बगवान बुद्ध की जो माँ है वो लेटी हुई है और उनको सपने में एक हाती आता है वो उसको फिर बताये गाई है कि शया पर लेट में बुद्ध के जीवन से समंदी चार गटनाएं दिखाई गए है इससे यह पता चलता है कि आख्यानों को नाना रूप में चितरित किया गया है बुद्ध के जीवन की चार जो सबसे प्रमु गटना है जब बगवान गुद्ध गर छोड़के जाते हैं जब उनको जब उ यह हम देख रहे हैं फलक नागरजुन कोंडा फलक मतलब होता है साइड कि स्टॉन की एक साइड है उस पे यह एंग्रेव करके उन्हों ने यह बनाया है इसा की तीश्री चतापती में नागरजुन कोंडा गोली की प्रतीमाओं में आकरतियों की अनुप्रानित गती कम हो जाती है अमरावति की उत्वरत प्रतिमाओं की तुलना में नागरजुन, कॉंड़ा और गोली के कलाकारों ने काया की उब्री हुई सतहों का प्रभा उत्पन करने में सफलता पाई कि वो इस्टोन पे जो इंग्रेव करके प्रतिमाओं बना रहे थे वो इस समय उनको ज्यादा इंग्रेव करके बिल्कुल इस्टेचु जैसे कि जैसे इस्टेचु को हम चारो तरह से देख पाते हैं उसके जैसा वो बनाने लगी ज्यादा उभारदार चीज़े जथी वो बनने लगी जो स्वाबाविक है और उसका अभी नंग दिखाई दे थी यो रियलिस्टिक दिखने लगी कि जैसा एक इंसान है वेसा का वेसा दिखाई दे वो सिर्वेसानियों को सामने से दिखाई दे उसको हम काफी जगे से देख सेकें अलग-अलग एंगल से तो इसा बनाने की उन्होंने कोशिश करी थी अम्रावती नागारजुन कॉंड़ा और गुंटापली या अंदर प्रदेश में हैं यहां बुद्ध की स्वतंत्र प्रतिमाय भी पाई जाती हैं अभी जो हम पहले सभी जो देखा हैं हमने उसमें कि कोई चटान पर या दिवार चेति की दिवार पर या ऐसा कोई जब पूरी स्टोरी कुछ बनी हुई है उसमें हमने बुद्ध की स्टेचूज या प्रतिमाय जो इंग्रेव करके बनाए गए हैं वो भी इन तीनों जगों से मिलिया गुंटापली में चटान में काटी गए एक गुफा है जो एलूरू के पास इस्तित है यहां छोटे गजप्रस्टिय बहु कौन तथा व्रत्ताकार चेतिकक्ष इसा पूरू दूसरी शतापती में खोद कर बनाए गए गए थे यानि पीट तो जैसे एक हाती की पीट होती है इसे तो इस प्रकार की चत वाले जो है वो चेति बनाए गए गए गजप्रस्टिय बहु कौन है यह इसमें काफी सारे एंगल यूज करके गुफाओं को इस प्रकार से खोदा गया है कि उसका उपर वाला जो चत वाला पार्ट है वो इस तरीके से दिखाए गए तो उन्हें गजप्रस्टिय बोलते हैं जिसे हम आर्च कहते हैं यहां छोटे गजप्रस्टिय बहु कौन है तो था व्रत्ताकार चेतिकक्ष इसा प पटनम के पास अन्ना कल ली है यहां भी इस प्रकार के स्टूप बने हैं अब तक खुदाई में मिला सबसे बड़ा स्टूप सन्थी जन्दपद गुलबर करनाटक में है यहां एक इसा भी स्टूप है जिसे अमरावति के स्टूप की तरह उभारदर प्रतिमाउं से सजाय बड़ी संक्या में स्टूप के निर्मान कारत यह नहीं होता कि यहां संदशनात्मक मंदीर विहार या चेति नहीं बनाए गए थे अब आगे हमाई चेति और विहार कि यहां इस तूप बने हैं लेकिन ऐसा नहीं है कि चेति और विहार नहीं बने हैं चेति और विहार यह गुफाए हैं, वो भी यह बनी हैं कुछ महत्मुन संडाशनात्मक विहारों में सांची के गजपरश्टाकर चेत्टी का लेख किया जा सकता है जिसे अभी बताए गजपरश्टाकर यानि आडश के रूप में उसका जो च्छते वो आडश के रूप में कोट करके उसको बनाए गया है चित्तिकू यह वहां का मंदीर संक्या 18 है कुफा मंदीर संक्या 18 जो की एक साधरन देवालय है जिसमें आगे इस्थंबु बने हैं और पीछे एक बड़ा कक्ष बना है इसी प्रकार गुंटापली के संदशनात्मक मंदीर में भी उलेकनी है बुद्ध क आगे प्रतीमाओं के साथ सत्थ अन्य बुद्य प्रतीमाओं जैसे कि अव्लो की देश्वर पद्मपानी वज्डपानी अमिताब और मेत्रिय जैसे बुद्धों की प्रतीमाओं भी बनाई जाने लगी यह जो सभी हमने नाम पढ़े अब ये बगवान बुद्य की जो है प्रतिमाओं के नाम है जिसमें उनके बेटने के स्टाइल या अलग अलग पोस्ट से उनके स्टेचुस के अलग अलग नाम दिये गए हैं जिसे अवलोग की देश्वर पादम पानी पादम पानी मतलब वो बुद्ध जिनके हाथ में कमल का फूल है वज्डपानी अमीताप मे जो शाका हैं जैसे श्वेतांबर दिगंबर मुस्लिम दर्म में भी शिया और सुनी उसी प्रकार जो बोध दर्म है उसमें भी अलग अलग पार्ट थे इसमें सबसे पहले हीन यान बना फिर महायान फिर वज्रियान तो ये बोध दर्म के जो साद्वों ने या आपने कुछ एसी प्रतीमा है भी जोड़ी जाने लगी जिसके द्वारा बोध दर्म के जनहीत के धार्मिक सिद्दान्त के प्रचार के लिए कतिबे सद्गुनों का मानविकरन करके प्रतीमा के रूप में प्रस्तुत किया गया कि ये जो शाका थी इसके अंदर बगवान बुद् ये गुफाएं वेस्टन इंडिया में बनी हुई गुफाएं पस्चिम बारत में बहुत सी बहुत गुद्ध गुफाएं हैं जो ईसापूर्व दूसरी शतापती जीजस क्राइस के बर्ट से 200 साल पहले और उसके बाद की बताई जाती हैं उसमें वास्तुकला के मुख्य तीन रूप मिलते हैं गजप्रस्टिय महराब कक्ष फिर वही की आर्ट चवाले कक्ष बने हुएं जो उपर से इस प्रकार से राउंड हैं यह हम देख पा रहे हैं यह जो कार्ला महाराष्ट में महाराष्ट में हैं वहाँ पर यह बना हुआ है चेत्य यानि गुफा मंदि और यह सारे पहाड को काट कर यह पिलर्स कंब्य बनाए गए हैं और यह उपर का पॉर्शन है और इसके उपर जो यह हम छत देख पा रहे हैं इस तरीके कि बड़ी-बड़ी गुफा हैं जो थी बनाई जाती थी जिसमें वो लोग पूजा करते थे उर रहते थे तो यह वो गुफा है जहां वो लोग पूजा करते थे इसमें स्थूब भी बनाऊ है तो यह चेती कुफा वाले चेत्ति कक्ष को अजन्ता पीतल खोड़ा बज में पाए जाते हैं कि इस टाइप से जो गजप्रस्ट वाले चेत्ति हैं वो अजन्ता में पीतल खोड़ा में और बज में पाए जाते हैं दूसरा है गजप्रश्टिय महरवाली छट वाले इस्तंभु विहिन कक्ष वो जो हमने देखे थे उसमें इस्तंभ यानी पिलर्स थे और कुछ ऐसे भी हैं जिसमें बीना पिलर्स कियें उनली छट जो है वो आर्ज के रूप में गजप्रश्टिय जैसी है जो माराष्ट के ठाना और नाथसर में मिलते हैं जिसके आउश्टिय समय ताना और नाथसर से मिलें महराष्ट में और तीसरा है सपाट चतवाले चतुषकोणी है कक्ष कि जिनकी चत बिल्कुल सीधी है प्लेन उनमें गुमाव नहीं देखने को नहीं मिलेगा मैं जिसके पीछे की एक व्र प्रताकर चेत्य चाप महराव की प्रदानता होती थी सामने का इसा खुला होता था जिसका मोहरा लकड़ी का बना होता था और कुछ मामलों में बिना खिड़की वाले महराव आए जाते हैं जैसा कि कॉंडी वाइट में भी देखा गया है सभी चेत्य गुफाओं में पीछ की तरह इस्तूब बनाया जाता था इसा पूर्व पहली शतापती में गज प्रस्टिय महरावी शत्वाले इस्तूब की माना की योजना नक्षे में कुछ परिवर्तन किये गए जो पहले बनाया जाते थे उसके बाद उन में कुछ नक्षों में कुछ चेंज किये गए जिस कारला कनहरी में पाय जाता है अनेक गुफा इस्तलों में पहले मानक किस्म के चेत्य कक्ष परवर्ति काल के भी पाय जाते हैं कारला में चटानों को काट कर सबसे बड़ा कक्ष बनाए गया था गुफा की योजना में पहले दो खंबो वाला खुला सहन है वर्षा से बचने के लिए एक पत्थर की परदी दिवार है फिर एक बरामदा मोरों के रूप में पत्थर की परदी दिवार एक खंबे पर टिकी गज़ प्रस्टिय चत्वला चेत्य कक्ष पुरंत में पीछे की और एक इस्तुफ बना है कार्ला चेत्य कक्ष मंडप को मनुष्यों तथा जानवरों की आकरतियों से सजाए गया है डेकोरेशन के लिए वहाँ पर इंसानों और जानवरों के रिलीफ ये आकरतियां बनाई गई है वे भारी और चित्र के अंतराल में चलती हुई दिखाई देती है कनहेरी की गुफा संक्या 3 में कार्ला के चेत्य कक्ष की योजना का कुछ और विशद विश्तिरित रूप दिखाई देता है कि जो हमने कार्ला में देखी थी उसका भी कुछ डिस्क्रेप्टिव उसमें ज्यादा विश्तित रूप दिखाई देता है इस कुफा के बीतरी बाग का संपण निर्मान कार्ली एक साथ ही नहीं किया गया था इसलिए इसमें समय समय पर संपण नि किये गए कार्ली की प्रकृति की जलग इस पस्टे दिखाई देती है कि ये जो काम तो सारा वो किसी एक समय में complete नहीं हुआ किसी ने शुरू किया फिर वो चलता रहा फिर वो रुख गया फिर किसी और राजा के समय शुरू हुआ तो अलग-अलग समय के जो काम था उसमें अलग-अलग स्टाइल से था तो वो पता चलता है कि ये किस समय का काम है और ये किस समय का इन में कितना डिफरेंस है कि जैसे कि हम अभी देखते हैं कि जैसे हमारे समय अभी किस टाइप की चीज़े हैं या कैसी मूवीज बनती हैं हमारे मामी पापा के समय कैसी हैं या फिर दादादी के समय कैसी थी तो उसमें हमें देखने से पता चल जाता है कि ये कितनी पुरानी है तो उसी टाइप से आर्ट में भी ऐसा ही है कि वो समय के डिफरेंस के साथ उसमें भी काफी डिफरेंसे जाते है तो इन जो गुफों है इनमें यही देखा गया है आगे चलकर चतुष कोणी है चप्टी छत वाली शेली के सबसे अच्छा डिजाइन समझा जाने लगा और यही डिजाइन व्यापकर ग्रूप से अनेक इस्तानों पर आये जाता है जहां तक विहारों का सवाल है वे सबी गुफा इस्तलों पर खोदे गए हैं विहारों की निर्मान योजना नक्षे में एक बरामदा बड़ा कक्ष और इस कक्ष की दिवारों के चारों और प्रकोष्ट होते हैं कुछ महत्वपुन विहार गुफाएं आजन्ता की गुफा संक्या 12, वेदसा की गुफा संक्या 11, नासिक की गुफा संक्या 3, 10 और 17 हैं आरंब की अनेक विहार गुफाओं के बीतर विहार गुफाओं यानि जहां बहुत दो सादू रहते थे उन गुफाओं को विहार गुफाओं के बीतर से चेति के महरावों और गुफा के प्रकोष्ट द्वारों पर वेधिका डिजाइनों से सजाया गया है बाद में इस तरह की सजावट को छोड़ दिया गया नासिक की गुफा संक्या 3, 10 और 17 में मोहरे की डिजाइन में एक अलग उपलब दी हुई है नासिक की विहार गुफाओं में सामने के इस्तंबो के गट आधार और गट शिर्ष पर मानव आकरतियां उकरी गई है एसी ही एक अन्नी गुफा जुन्नार माराष्ट में कोदी हुई है जो आम जनता में गनेश लेनी नाम जप्रसिद्ध है उसको गनेश लेनी गुफा को नाम दिया गया है क्योंकि इसमें गनेश जी की प्रतिमा इस्तापित की हुई है इसलिए इस गुफा को गनेश लेनी नाम दिया गया आगे चलकर इस विहार के कक्ष के पीछे एक इस्तूफ भी जोड़ दिया गया जिससे यह एक चेति विहार हो गया इसा की चोथी और पांचवी शतापती यानि 4th and 5th century के इस तूपों में बुद्ध की प्रतिमा सनलगन की गई है चुन्नार माराश्ण में कुदी हुई गुफाओं का सबसे बड़ा समू है नगर की पहाडियों के चारों और 200 से भी ज़्यादा गुफाए है यहाँ दोसों से भी ज़्यादा गुफाए है देखने को मिलेंगी जो चटननों को पहाड़ों को काट कर बनाए गए है जबकि मुंबई के पास कनहरी में एसी एक सो आट गुफाए है गुफा इस्तलों में सबसे महत्मुन इस्तल है अजन्ता, पीतलखोरा, एलोरा, नासिक, बज, जुन्नार, कार्ला और कनहरी की गुफाए है इसमें अजन्ता, एलोरा और कनहरी की जो हैं वो आज भी फलफूल रहेंगी है कि इनके अवश्यस जो हैं वो ज्यादा मात्रा में मिले हैं आज भी हम इनको खाफी अच्छी इस्तति में उपलफ दे हैं कि जो हमें इनको देख पा रहे हैं तो आची क्लास हम यहीं कतम करते हैं नेक्स्ट आगे की क्लास में हम पढ़ेंगे अजन्ता की फाहों के बारे